हम लोग देश की राजनीति के बारे में बात करें और उसमें प्रह्लाद जोशी के बारे में बात ना करें, ये मुझे लगता है कि संभव नहीं है। और मेरा ऐसा मानना है देखिए कि आप सभी लोगों को अपने देश के जो राजनेता हैं, पॉलिटिशियन हैं, इनके बारे में मालूम होना चाहिए कि इनका पारिवारिक बैकग्राउंड किस तरह से रहा है, इन्होंने किस तरह से राजनीतिक यात्रा शुरू की है और किस तरह से राजनीति में सफल रहे हैं एक तरह से। तो आज हम लोग प्रह्लाद जोशी के बारे में बात करेंगे और इनके बारे में एक सामान्य जानकारी जानने की कोशिश करेंगे। अगर आपके मन में भी इनके जानने की दिलचस्पी है तो आपके पास पर्याप्त जानकारी उपलब्ध रहेगी। आपकी स्क्रीन के सामने आपको प्रह्लाद जोशी की पिक्चर दिखाई दे रही होगी। अगर हम लोग प्रहलाद, इनका पूरा नाम है प्रह्लाद जोशी और इनका जन्म हुआ था 27 नवंबर उन्नीस सौ बासठ में और विजयपुर कर्नाटक में इनका जन्म हुआ था। एक बार आप लोग कर्नाटक को देख लीजिए, ये हमारा प्यारा भारत है और इसमें दक्षिण भारत में आप देखेंगे तो कर्नाटक आपको देखने को मिलेगा और बेंगलोर इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे 1 नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था और यहाँ विधानसभा में आपको दो सौ चौबीस सीटें देखने को मिलेंगी। विधान परिषद भी है पचहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में बारह सीटें हैं, लोकसभा में अट्ठाईस सीटें हैं। तो कर्नाटक से इनका संबंध है। कहाँ से? कर्नाटक से। अगर हम लोग प्रह्लाद जोशी के पिता की बात करें तो श्री वेंकटेश जोशी इनके पिता का नाम और श्रीमती मालतीबाई इनकी माता का नाम है। और आप देखेंगे जीवन साथी की बात करें यानी कि पत्नी की बात करें तो श्रीमती ज्योति जोशी इनकी पत्नी का नाम है। इनकी संतानों की बात करें बच्चों की तो तीन पुत्री हैं, यानी कि तीन लड़कियां हैं इनकी। और शिक्षा की बात करें तो स्नातक किए हुए हैं आपके प्रह्लाद जोशी साहब। और आप सभी जानते हैं इनका, इनके काम की बात करें तो उद्योगपति हैं और राजनेता हैं एक, और ये भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए हैं, बीजेपी से जुड़े हुए हैं। अगर हम लोग राजनीतिक सफर देखें इनका अगर, तो आप देखेंगे उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार तीन तक महासचिव रहते हैं बीजेपी धारवाड़ जिले में। जो धारवाड़ जिला है आप देखेंगे कर्नाटक का, यहाँ वो बीजेपी के महासचिव बनते हैं। उन्नीस सौ पंचानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक भाजपा धारवाड़ जो जिला है इसके अध्यक्ष रहते हैं बीजेपी की ओर से। दो हज़ार चार में आप देखेंगे कि चौदहवीं लोकसभा के लिए चुने गए थे। और आप सभी जानते हैं कि अगर आप लोगों को लोकसभा सदस्य बनना होता है तो आपकी उम्र कम से कम पच्चीस साल होनी चाहिए। और लोकसभा सदस्य का चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र भी अठारह साल हो चुकी होगी तो आपका भी मतदाता सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग, आप लोग भी वोट देने जाते होंगे।
फिर आप देखेंगे 2 जनवरी 2006 में रसायन और उर्वरक पर स्थायी समिति सदस्य वक्फ पर संयुक्त संसदीय समिति के सदस्य बनते हैं। 2006 से 2013 तक भाजपा कर्नाटक राज्य इकाई के महासचिव बनते हैं। और आप देखेंगे 20 मार्च 2007 में परिवहन, पर्यटन और संस्कृति पर स्थायी समिति के सदस्य बनते हैं। 2009 में आप देखेंगे सोलह पंद्रहवीं लोकसभा के लिए फिर से निर्वाचित होते हैं, यानी कि दूसरी बार लोकसभा सदस्य बनते हैं। फिर 31 अगस्त 2009 में रेलवे पर स्थायी समिति के सदस्य बनते हैं। 21 अप्रैल 2010 में सदन की बैठकों से सदस्यों की अनुपस्थिति पर जो समिति रहती है उसके सदस्य बनते हैं। 2013 में ये भाजपा जो कर्नाटक राज्य इकाई है इसके अध्यक्ष बनते हैं। फिर मई 2016 में, मई 2014 में जो आपके सोलहवीं लोकसभा के चुनाव हुए थे ना, और जिसमें आप सभी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी को भारी बहुमत मिला था, इसमें फिर से ये चुनाव लड़ते हैं और तीसरी बार लोकसभा सदस्य बनते हैं। फिर आप देखेंगे 9 जून 2014 से 25 मई 2019 तक member panel of chairperson Lok Sabha के बनते हैं और 13 जून 2014 से 25 मई 2019 तक सदस्य व्यापार सलाहकार समिति के सदस्य सलाहकार समिति शहरी मंत्रालय विकास आवास और गरीब गरीबी उपशमन के ये से जुड़ते हैं। और फिर आप देखेंगे एक सितंबर एक सितंबर 2014 से 25 मई 2019 तक ये पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस पर स्थायी समिति के सद अध्यक्ष बनते हैं। फिर आप देखेंगे कि 15 सितंबर 2014 से 25 मई 2019 तक आचार संहिता के सदस्य बनते हैं। फिर आप देखेंगे 29 जनवरी 2015 से 25 मई 2019 तक ये सामान्य प्रयोजन समिति के सदस्य बनते हैं। फिर आप देखेंगे 7 सितंबर 2018 से 25 मई 2019 तक विशेष अधिकार समिति के सदस्य बनते हैं। मई 2019 में आप सभी जानते हैं कि सत्रहवीं लोकसभा के चुनाव होते हैं, इसमें फिर से ये निर्वाचित होते हैं, यानी कि चौथी बार लोकसभा सदस्य बनते हैं, यानी कि काफी सफल नेता कह सकते हैं आप लोग। मई 2019 में इन्हें केंद्रीय कैबिनेट मंत्री बनाया जाता है और संसदीय कार्य, कोयला और खान मंत्रालय इन्हें मिलता है। अगर हम लोग इनकी उपलब्धियों की बात करें तो प्राथमिक स्कूल के छियासी हजार से अधिक बच्चों के लिए मिड डे मील परियोजना से जुड़े हुए हैं और कई निःशुल्क सामान्य स्वास्थ्य और नेत्र शिविरों का आयोजन भी किया गया है इनके द्वारा। हजारों रोगियों को मुफ्त चिकित्सा देखभाल भी प्रदान की गई है। तो प्रह्लाद जोशी आप से एक तरह से आप कहिए कि जमीनी स्तर से उठे हुए नेता हैं और आप सभी जानते हैं कि जब जमीनी स्तर से आप लोग उठकर नेता बनते हैं तो आप लोग जमीन की समस्याओं को भी से भी परिचित रहते हैं और इसका आप लोग भी देख भी रहे हैं, क्या देख रहे हैं, रिजल्ट भी देख रहे हैं और समाज से भी काफ़ी जुड़े रहते हैं और समाज के लोगों के लिए, गरीबों के लिए काम भी करते रहते हैं।
तो फिलहाल आपकी प्रह्लाद जोशी की यही कहानी है अभी तक की। आगे किस तरह से इनका सफ़र रहता है इसके बारे में आप लोग न्यूज़पेपर पढ़ के, टीवी चैनल्स से जुड़े रहकर या सोशल मीडिया पर एक्टिव रहकर आप लोग इनके बारे में जानते रहेंगे। आपके मन में भी किसी के बारे में जानने की जानने की दिलचस्पी है तो आप लोग उसका नाम जरूर बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।